हेलो एवरीवन, तो आज हमारा लेक्चर फोर है life stages of star, astronomy का lecture four life stages of star. तो कल हमने देखा था कि हमारे पास स्कैटर्ड गैसेस थी यूनिवर्स के अंदर, ठीक है, ड्यू टू डेंसिटी वेरिएशंस और ग्रेविटेशनल वेरिएशंस ये गैसें गैसें आपस में नज़दीक आती हैं, ठीक है, और एक नेब्यूला का निर्माण करती हैं, जिसको हम निहारिका कहते हैं, और एक नेब्यूला का निर्माण करती हैं, ठीक है। जब इस नेब्यूला के अंदर जो हाइड्रोजन गैस है वो आग पकड़ेगी, अगर मैं आम भाषा में बोलूँ न्यूक्लियर फ्यूज़न को आग पकड़ेगी। जब इस नेब्यूला के अंदर न्यूक्लियर फ्यूज़न स्टार्ट होता है तो वह स्टार में कन्वर्ट हो जाता है, तारे में, ठीक है। हाइड्रोजन गैस हीलियम में कन्वर्ट होती रहती है, ठीक है, और हमारा स्टार बन जाता है। यहाँ तक हमने कल पढ़ा था। इसके बाद आगे क्या होता है, ठीक है, अब इस स्टार के पास कोई ना कोई तो क्या है, फ्यूल तो होगा ही। इस स्टार के पास फ्यूल होगा या ईंधन होगा। जब यह ईंधन ख़त्म हो जाएगा, जब इस स्टार का या इस फ्यूल का जो अपना ईंधन होगा, फ्यूल कौन सा था, हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक है, जब ये समाप्त हो जाएगा तो ये स्टार किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, रेड जाइंट में, रेड जाइंट में, जिसका आकार क्या होगा, स्टार से बड़ा होगा। This is red giant, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं जो स्टार के बाद जो अगली अवस्था होगी उस तारे की, वो होगी रेड जाइंट, ठीक है। इसमें मैं बोल सकता हूँ जब तारे का ईंधन या स्टार का फ्यूल जब समाप्त हो जाएगा तो वह रेड जाइंट में बदल जाएगा और उसका आकार बढ़ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास एक स्टेज आ चुकी है स्टार की, रेड जाइंट। इसके बाद देखिए ये रेड जाइंट बन चुका है, रेड जाइंट, अगर रेड जाइंट में केस वन, अगर इस रेड ला, लाल दानव, हिंदी में इसको लाल दानव कहते हैं या रेड जाइंट कहते हैं, अगर इसका क्या मास या द्रव्यमान क्या होगा, सूर्य से मास या द्रव्यमान सूर्य से 1.44 गुना छोटा होगा। अगर रेड जाइंट या लाल दानव का जो मास होगा सूर्य से क्या होगा, कितना छोटा होगा, 1.44 मल्टीप्लाई बाय सन, सूर्य के मास से एक 1.44 गुना छोटा होगा, तो वह वाइट ड्वार्फ में कन्वर्ट होगा, तो वह वाइट ड्वार्फ में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, और अगर दूसरा केस, केस टू, अगर इस रेड जाइंट का मास बड़ा होगा सूर्य से 1.44, तो यह कन्वर्ट हो जाता है सुपरनोवा में, सुपरनोवा। ठीक है, तो रेड जाइंट कन्वर्ट होगा, दो कंडीशंस होंगी, या तो वो वाइट ड्वार्फ बनेगा या तो वो सुपरनोवा बनेगा। सुपरनोवा उस केस में बनेगा जब रेड जाइंट का मास सूर्य के मास से 1.44 गुना बड़ा होगा, और वाइट ड्वार्फ तब बनेगा जब रेड जाइंट का मास सूर्य से छोटा होगा। ठीक है, तो वाइट ड्वार्फ क्या होता है? ठीक है, वाइट ड्वार्फ में जब ये रेड जाइंट क्या करेगा, अपना बाहर का एटमॉस्फेयर, ये बाहर की जो ये इसके पास बाहर का जो मास होगा इसको क्या करेगा, बाहर छोड़ देगा या इससे अलग हो जाएगा, और अंदर इसके पास सिर्फ कोर ही बचेगा, कोर जिसको हिंदी में हम क्रोड कहते हैं। ठीक है, बेसिकली ये जो वाइट ड्वार्फ होता है ये रेड जाइंट का क्रोड होता है। ठीक है, तो एक छोटा सा क्रोड बच जाता है जिसको हम श्वेत वामन हिंदी में बोलते हैं, श्वेत वामन या वाइट ड्वार्फ कहते हैं। वाइट ड्वार्फ को हम फॉसिल स्टार भी कहते हैं, जीवाश्म तारा। वाइट ड्वार्फ को हम फॉसिल स्टार या जीवाश्म तारा भी कहते हैं। ठीक है, और वाइट ड्वार्फ में हम लिख सकते हैं last stage of star in which in which it shines. ठीक है, सूर्य, सॉरी, तारे की अंतिम अवस्था जिसमें यह चमकता है। तारे की अंतिम अवस्था वाइट ड्वार्फ होती है जिसमें यह क्या करता है, चमकेगा, शाइन करेगा। तो हमने देखा वाइट ड्वार्फ को हम क्या बोलते हैं, फॉसिल स्टार बोलते हैं। और ये लास्ट स्टेज ऑफ स्टार होती है जिसमें यह चमकता है। ठीक है, अब वाइट ड्वार्फ के बाद बनता है ब्लैक ड्वार्फ। वाइट ड्वार्फ के बाद जो अगली अवस्था है वो हमारी ब्लैक ड्वार्फ है, जिसको हम बोलते हैं काला वामन, काला वामन। ठीक है, इस अवस्था में तारा, तारे को हम बोल सकते हैं कि ये अपनी डेड पोजीशन में है, मृत अवस्था में, मृत अवस्था में है और यह चमकना छोड़ देता है। ब्लैक ड्वार्फ या काला वामन, इस अवस्था में यह अपनी मृत अवस्था में होता है और चमकना छोड़ देता है, ब्लैक ड्वार्फ। ठीक है, अब इसके बाद देख लेते हैं हमारा केस टू सुपरनोवा के बारे में। ठीक है, सुपरनोवा में कार्बन जैसे पदार्थ, ये कार्बन जैसे मैटर्स जो होते हैं सुपरनोवा में, वो भारी पदार्थ आयरन में कन्वर्ट होने शुरू होते हैं। सुपरनोवा में कार्बन जैसे या <clears throat> carbon जैसे हल्के पदार्थ जो होते हैं वो आयरन में कन्वर्ट होना शुरू होते हैं, जिस कारण इसमें क्या होता है, विस्फोट होता है। जिस कारण इसमें क्या होता है, विस्फोट। सुपरनोवा को हम बोलते हैं हिंदी में अभिनव तारा, अभिनव तारा। ठीक है, सुपरनोवा में क्या होता है कि ये जो कार्बन वाले जो पदार्थ हैं, हल्के पदार्थ हैं, ये आयरन में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं और जिस कारण इसमें विस्फोट होता है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, विस्फोटक तारा, विस्फोटक तारा कहते हैं। ठीक है, अब जब इसमें विस्फोट हो जाएगा तो सुपरनोवा के बाद जो अगली अवस्था जो आएगी वो आएगी न्यूट्रॉन स्टार की, न्यूट्रॉन स्टार। अब ये जो न्यूट्रॉन स्टार जो होता है ये भी क्या होगा, कोर होगा किसका, सुपरनोवा का। क्योंकि सुपरनोवा में क्या हुआ होगा, विस्फोट की वजह से ये बाहर का जो जितना भी जो मैटर होगा वो इस ब्रह्मांड में बिखर जाएगा। ठीक है, और जो अंदर वाला जो पदार्थ होगा, जो कोर होगा, वही बचा होगा। ठीक है, तो ये जो कोर बचेगा विस्फोट के बाद, इसको हम बोल देंगे न्यूट्रॉन स्टार। ठीक है, और इस कोर की जो डेंसिटी है, इस कोर की जो डेंसिटी है वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। और ये न्यूट्रॉन से बना होता है, neutron star, neutron star neutron से बना होता है, ठीक है। और इसका जो साइज़ होता है वो स्मॉलर होता है, साइज़ स्मॉलर होता है, ठीक है। फिर से एक बार कि सुपरनोवा में जब विस्फोट हुआ तो क्या हुआ कि ये बाहर का जितना भी मैटर था ये इस यूनिवर्स में बिखर जाता है और अंदर का जो कोर बचा होगा उसी को हम क्या बोलेंगे, न्यूट्रॉन स्टार बोलेंगे, जिसका घनत्व बहुत अधिक होगा और साइज़ बहुत छोटा होगा, ठीक है। कभी-कभी यही जो न्यूट्रॉन स्टार है ये किसमें कन्वर्ट होता है, ब्लैक होल में। ये जो न्यूट्रॉन स्टार है ये कभी-कभी ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। या इसके बाद न्यूट्रॉन के बाद दो अवस्थाएँ हो सकती हैं फिर से, या तो न्यूट्रॉन ब्लैक होल में कन्वर्ट होगा या तो एक पल्सर में कन्वर्ट होगा। पल्सर, न्यूट्रॉन स्टार या तो ब्लैक होल में कन्वर्ट होगा या तो पल्सर में। अब पल्सर में कब होगा, जब इसमें क्या होगी, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्सेस होंगी, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्सेस होंगी, ठीक है। जब ये न्यूट्रॉन स्टार क्या करेगा, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्सेस को छोड़ेगा, या हिंदी में हम बोल सकते हैं कि न्यूट्रॉन स्टार या न्यूट्रॉन तारा जब क्या करेगा, विद्युत चुंबकीय किरणों को छोड़ेगा तो वह पल्सर कहलाता है, ठीक है। पल्सर बहुत तेज गति से घूर्णन करता है या घूमता है, रोटेशन, हाई रोटेशन होती है इसकी, पल्सर की हाई रोटेशन होती है, ठीक है। जब न्यूट्रॉन स्टार क्या करेगा, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्सेस को छोड़ेगा तो अब हम उसको बोलते हैं पल्सर, और पल्सर की हाई रोटेशंस होती हैं, हाई रोटेशंस होती हैं, ठीक है। फिर पल्सर के बाद कन्वर्ट होता है क्वेसर में। पल्सर किसमें कन्वर्ट होगा, क्वेसर में, ठीक है। पल्सर <clears throat> क्वेसर में कन्वर्ट होगा और ये लास्ट स्टेज होती है of star. Star की लास्ट स्टेज होती है हमारी क्वेसर, ठीक है। और ये क्या करता है, बाहर की तरफ को कुछ वेव्स छोड़ता है जिनको हम क्या बोलते हैं, क्वेसर बोलते हैं, ठीक है। जो क्वेसर स्टार होता है वो बाहर की तरफ को क्या करेगा, कुछ वेव्स छोड़ेगा जिनको हम क्वेसर्स कहते हैं या क्वेसर जेट कहते हैं, ठीक है। यह तारों की क्या होती है, अंतिम अवस्था होती है, ठीक है। इसके बाद जो क्वेसर के बाद जो स्टार जो कन्वर्ट हो जाता है वो फिर से किस में आ जाएगा, ब्लैक होल में आ जाएगा। क्वेसर के बाद स्टार ब्लैक होल बन जाता है। ये थी हमारी life stages of star. तो क्या हुआ कि जब सुपरनोवा के अंदर विस्फोट हुआ तो इस बाहर का जो मैटर था वो यूनिवर्स में बिखर जाता है और हमारे पास अंदर कोर बचती है। उस कोर को ही हमने क्या बोला, न्यूट्रॉन स्टार बोला। न्यूट्रॉन स्टार बोला क्योंकि यह न्यूट्रॉन से बनी होती है। इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है, और साइज़ बहुत कम होगा। जब ये क्या करेगा, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्सेस रिलीज़ करेगा और इसकी हाई रोटेशंस होंगी, तब तो हम इसको क्या बोलेंगे, पल्सर बोलेंगे, ठीक है। और पल्सर के बाद जब ये पल्सर क्या करेगा, कुछ जेट स्ट्रीम्स को बाहर छोड़ना शुरू कर देगा, उस अवस्था को हम क्या बोलते हैं, क्वेसर बोलते हैं। और क्वेसर अल्टीमेटली लास्ट में कन्वर्ट हो जाता है ब्लैक होल में। न्यूट्रॉन स्टार भी ब्लैक होल में कई बार कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है, ठीक है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे ब्लैक होल के बारे में। ब्लैक होल के बारे में, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं यह न्यूट्रॉन स्टार के डेंस होने से बनता है, जिसको हम हिंदी में संकुचित। ब्लैक होल जो है वो न्यूट्रॉन स्टार के संकुचित होने से बनता है। इसकी जो डेंसिटी होती है, हाई डेंसिटी होती है, और यह प्रकाश को भी अपने अंदर से गुजरने नहीं देता। ब्लैक होल का जो घनत्व होता है वो बहुत अधिक होता है, इसके अंदर से प्रकाश भी नहीं गुजर सकता। ब्लैक होल की खोज चंद्रशेखर ने की थी। ब्लैक होल की खोज चंद्रशेखर ने की थी।
ब्लैक होल की मैग्नेटिक फोर्सेस अधिक होती हैं। ब्लैक होल की मैग्नेटिक फोर्सेस बहुत अधिक होती हैं। और ठीक है, और तारों का अंत, तारों का अंत ब्लैक होल में होता है। तारों का अंत ब्लैक होल में होता है, ब्लैक होल में होता है। तो ये था हमारा ब्लैक होल के बारे में। जब न्यूट्रॉन स्टार क्या हो जाएगा, डेंस हो जाएगा, संकुचित हो जाएगा, तो ये कन्वर्ट हो जाता है ब्लैक होल में, ठीक है। और ब्लैक होल की डेंसिटी इतनी ज़्यादा होती है, घनत्व इतना ज़्यादा होता है कि जिस कारण प्रकाश भी इसके अंदर से गुजर नहीं सकता। ब्लैक होल की खोज चंद्रशेखर ने की थी। इसकी मैग्नेटिक फोर्स बहुत अधिक होती हैं। और लास्ट में तारों का अंत ब्लैक होल में होता है, तारों का अंत ब्लैक होल में होता है, ठीक है। तो हमने पढ़ा था चंद्रशेखर लिमिट या चंद्रशेखर सीमा। तो चंद्रशेखर लिमिट क्या होती है? मास ग्रेटर देन सन, इसको हम क्या कहते हैं? चंद्रशेखर लिमिट कहते हैं, ठीक है। जब रेड जाइंट का मास अधिक होता है सूर्य के मास से, तो वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें? सुपरनोवा में, सुपरनोवा में। और जब रेड जाइंट का मास छोटा होगा सूर्य से, कितना छोटा होगा? 1.44, यही क्या है? चंद्रशेखर लिमिट है, 1.44, तो ये कन्वर्ट हो जाता है वाइट ड्वार्फ में, वाइट ड्वार्फ में। चंद्रशेखर सीमा चंद्रशेखर ने दी थी, ठीक है। तो ये था आज का हमारा topic life stages of star. I hope आपको समझ आया होगा। Thank you, have a nice day.